अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर literaturemasters में आप लोग का welcome. The second coming by william butler yeats यानी w. B. yeats को आज हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों ये पोम लिखी गई थी एक आयरिश राइटर के द्वारा जिनका नाम है w. B. yeats। ये लिखी गई थी 1919 को, फर्स्ट प्रिंट हुई थी द डायल में नवंबर 1920 में और इसको 1921 में एक कलेक्शन में ऐड कर दिया गया था जिसका नाम था Michael Robartes and the dancer. तो चलिए दोस्तों अब थोड़ा पोम के बारे में डिस्कस करते हैं। तो ये पोम स्टार्ट होती है स्पीकर के साथ। second coming एक स्पीकर सुनाता है जो कि इर्द गिर्द की दुनिया को वहशत और खौफ से ऑब्ज़र्व कर रहा है। पोम शुरू होती है एक फ्रेज़ के साथ, turning and turning in the widening gyre. Gyre एक दायरा नुमा होता है और यीट्स यकीन करता है कि कायनात जुड़े हुए दायरों पर मुश्तमिल है जो कि मिलकर एक इंडिविजुअल की ज़िंदगी बनाते हैं और इससे तमाम का वजूद है। असल में पहली लाइन सिर्फ पेचीदा तौर पर बयान करने का तरीका है कि दुनिया में कुछ गड़बड़ हो रही है, कोई ऐसी चीज़ जाग रही है जो कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। मौजूदा गर्द गुबार से कोई नई चीज़ उभर रही है और इस बात को वसी और बढ़ा रही है कि दुनिया का मकसद क्या है और उस मकसद को तब्दील करती है, उस दर्जे को तब्दील करती है, यानी जिस दर्जे पर लोग काम करते हैं, यानी जिस फंडामेंटल लेवल पर लोग काम कर रहे हैं उसको ये तब्दील करती है। पहले पूरे हिस्से में स्पीकर सिर्फ एक बात की वजाहत करता मिलेगा कि लोग तसलसल और अखलाकियात से दूर जा रहे हैं, यानी मोरालिटी से हट रहे हैं। जुल्म मासूमियत को तबाह कर रहा है, लोग अपने रहनुमा को छोड़ रहे हैं, बुनियादी चीज़ें छोड़ रहे हैं। वो लोग जो अच्छाई पर यकीन रखते हैं वो खामोश हैं और बुराई का साथ देने वाले लोगों की आवाज़ें बुलंद हैं और अफरा तफरी फैलाने वाले चिल्ला रहे हैं। अब दूसरा सेक्शन इस लाइन के साथ स्टार्ट होता है, surely some revolution is at hand, और इसमें स्पीकर ये बात करता है कि उसे यकीन है कि कोई तब्दीली आने वाली है इसके इर्द गिर्द। ये सारी अफरा तफरी एक हादसा नहीं हो सकता, यकीनन कोई अजीम चीज़ होने वाली है, ईसाई मज़हब की कोई बात सच होने वाली है, वो ख़ात्मा आने वाला है। तीसरा हिस्सा ये है कि जिसमें अब हमें पता चलता है कि स्पीकर का आखिर इस second coming के बारे में क्या विज़न है, उसका नज़रिया क्या है, वो आखिर कहना क्या चाहता है। वो ये कहना चाहता है कि ये नई दुनिया जिसमें फ़साद, जुल्म और अफरा तफरी है, ये माजी में भी एक बार हो चुका है और अब ये दोबारा से हो रहा है, यानी ये बातें दोबारा मुतारिफ़ हो चुकी है।
अब स्पीकर स्पिरिटस मंडी के बारे में सोचता है, जो कि एक लैटिन यानी लातीनी ज़ुबान का लफ्ज़ है, जिसका मतलब है स्पिरिट वर्ल्ड, यानी एक ऐसी दुनिया जिसमें स्पिरिट्स हो। अब वो स्पिरिट वर्ल्ड में कुछ तसव्वुर करता है जिसमें वो स्फिंक्स को देखता है। स्फिंक्स कहते हैं एक ऐसी मखलूक जिसका सर तो इंसान का हो लेकिन धड़ शेर का हो। वो वहाँ पे सहरा को देखता है और उसके साथ साथ कुछ ऐसे परिंदों को देखता है जो कि शेडोई होते हैं, यानी वो साए की तरह होते हैं। अब आखिरी हिस्से में स्पीकर को यकीन है कि कुछ और बहुत बुरा होने वाला है। कुछ नाइटमेयर, कुछ दरिंदे वो दुनिया की तरफ आ रहे हैं और उनके आने की रफ्तार बहुत ज़्यादा तेज़ है। अब उसको नहीं पता कि ये मखलूक क्या है, लेकिन वो ये महसूस कर सकता है कि ये जो मखलूक है ये अब बस पहुंचने वाली है और ये जो मखलूक है ये उस second coming की वजह है, यानी ये मनहूस मखलूक उस second coming की वजह बन रहा है। और ये जो पुरअसरार लहर है बुराई की, ये भी उसी वजह से है और ये राज़ दुनिया तक पहुंच रहा है कि दुनिया में मॉडर्निटी जो है वो अब आम होने वाली है और सारी दुनिया में तशद्दुद होगा, जंग होगा और उसके अलावा लोग अपनी रिवायात को, अपने इकदार को, अपने वैल्यूज़ को वो छोड़ देंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching my video.